नमस्कार दोस्तों, competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। FTR वीडियो सीरीज में भारत के भूगोल के प्रश्नों के संग्रह के साथ मैं हूं आपके साथ आकाश सिंह। पिछले वीडियो में हमने ज्योग्राफी के क्वेश्चन जो सॉल्व किए उसमें कथन वाले क्वेश्चन की मात्रा ज़्यादा थी। इस वीडियो पर हम सिंगल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन की मात्रा ज़्यादा रखना चाहते हैं ताकि छात्र ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम में जो पैटर्न आते हैं उन पर अपनी समझ और पकड़ बना सकें। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले प्रश्न से। सबसे पहला प्रश्न कहता है, निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला कौन सी है? और यहाँ पर चार ऑप्शन हैं, हिमालय, अरावली, विंध्य और सतपुड़ा। सबसे पहले हम इन सभी हिमा इन सभी पर्वत श्रृंखलाओं की जो स्थिति है भारत के भौगोलिक भाग में वो कहाँ कहाँ पर है उसे भी देख लेते हैं। तो आपको यह पता है कि जब आप हिमालय देखेंगे तो ये हमारे उत्तर पर्वत श्रृंखला का भाग बनता है। ये देखें तो आपको इसका विस्तार कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। जब आप विंध्यन देखें तब मध्य पर और सतपुड़ा भी आपके विंध्यन के दक्षिण पर आपको देखने को मिलेगा। अब प्रश्न पूछा है कि इन सभी दिए गए पर्वत श्रृंखलाओं में सबसे प्राचीनतम कौन सा है? तो जैसा कि हमको पता है कि हिमालय तो नहीं होगा, क्योंकि पिछले वीडियो में हमने हिमालय से संबंधित बहुत सारी जानकारी प्राप्त की और हमने देखा कि हिमालय एक नवीनतम वलित पर्वतों का उदाहरण है, अर्थात यंगेस्ट फोल्डेड माउंटेन। अब बात आती है कि इन तीन में से कोई एक सही ऑप्शन होगा, तो वह सही ऑप्शन होने वाला है अरावली, क्योंकि अरावली के बारे में अगर देखा जाए तो अरावली का निर्माण प्री कैम्ब्रियन काल पर माना जाता है, या फिर अगर आप वर्षों के आधार पर कह दें तो 600 मिलियन वर्ष पूर्व की ये कहानी बनती है। अरावली के विस्तार को अगर आप देखें तो गुजरात से लेकर दिल्ली तक ये फैला हुआ है, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली तक इसके विस्तार को आप देख सकते हैं, लगभग 800 किलोमीटर तक। अरावली को ही अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण कहते हैं, एग्जाम्पल ऑफ रेलिक्ट माउंटेन। वो इसलिए क्योंकि आज जिस अरावली को हम देखते हैं यह अपने वास्तविक रूप में नहीं है, बहुत लंबे समय के कारण इसमें वेदरिंग हुई है, इरोजन हुआ है और इस कारण से ये अब बहुत ही इसका बचा कुचा भाग हमको देखने को मिलता है, इसलिए हम इसे रेलिक्ट माउंटेन का एक एग्जाम्पल कहते हैं। अरावली से एक और प्रश्न भी पूछा जाता है कि अरावली की सबसे उच्चतम चोटी क्या होगी, तो उसका आंसर होगा गुरु शिखर और इसकी ऊंचाई होगी 1722 मीटर। अरावली पर ही स्थित है माउंट आबू और अरावली पर ही स्थित है प्रसिद्ध जैन मंदिर दिलवाड़ा। तो इस प्रकार से जब हम ये चारों पर्वत श्रृंखलाओं की स्थिति को देख लिए और हमने ये जाना कि अरावली सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला का उदाहरण बनता है, तो हमारा सही ऑप्शन हो जाता है प्रश्न का ऑप्शन बी, जिसमें लिखा हुआ है अरावली।
अब हम आते हैं दूसरे प्रश्न पर। दूसरा प्रश्न कहता है, नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है। चार ऑप्शन है, विंध्य पर्वत, सतपुड़ा श्रेणियां, राजमहल और अरावली। तो हम इन चारों के आधार पर देखते हैं। प्रश्न पूछा जा रहा है कि नर्मदा और तापी ये दो नदियां हैं प्रायद्वीपीय भारत की, और इन दो नदियों का जो प्रवाह मार्ग है, इन प्रवाह मार्गों के मध्य कौन सी पर्वत श्रेणी है। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि मध्य पर, जैसा कि मैंने आपको कहा कि विंध्यन पर्वत दिखता है, और विंध्यन पर्वत और सतपुड़ा पर्वत के मध्य बहती है नर्मदा नदी, जिसका उद्गम होता है अमरकंटक से, और सतपुड़ा नदी के दक्षिण से बहती है ताप्ती नदी। अब सही उत्तर इस जानकारी के आधार पर देख लिया जाए तो सही उत्तर होगा सतपुड़ा पर्वत श्रेणी, और ऑप्शन के हिसाब से ये हमारे ऑप्शन बी पर भी मिलता है। अब इसी जानकारी के आधार पर और किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो एक प्रश्न ये आता है कि कौन सी नदी है जो भ्रंश घाटी को अपना मार्ग बनाकर प्रभावित होती है। तो इसका उत्तर होगा नर्मदा, क्योंकि जब आप विंध्यन पर्वत और सतपुड़ा पर्वत को देखते हैं तो किसी प्राचीन काल पर ये दोनों एक ही पर्वत का भाग बना था। इन दोनों ही पर्वतों के बीच पर जब भ्रंश घाटी बनी, अर्थात जब फॉल्टिंग हुई, दो प्लेट्स जब एक दूसरे से अलग होते हैं, टेंशन फोर्स लगता है, तो बीच का हिस्सा धंस जाता है और एक घाटी का रूप धारण करता है। इस घाटी को ही अपना मार्ग बनाकर नर्मदा नदी अपवाद स्वरूप प्रायद्वीपीय भारत की ऐसी नदी बन जाती है जो पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है, और ताप्ती नदी भी उसी का एक उदाहरण है। हम इससे संबंधित और भी प्रश्न आते हैं कि इस तरीके से मैप आपको दे दिया जाए और ए बी सी डी करके दे दिया जाए और आपसे पूछा जाए कि आप उत्तर से दक्षिण पर इन चीज़ों को अरेंज करें, तो आप विंध्यन, नर्मदा, सतपुड़ा और ताप्ती नदी ऐसा याद रखें। तो इस प्रकार से हमारा दूसरा प्रश्न भी समाप्त होता है। अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है, उत्तर से शुरू कर दक्षिण की ओर नीचे दी गई पहाड़ियों का सही अनुक्रम कौन सा है। अगर हम नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन जाएंगे तो हमें कुछ माउंटेन हिल्स दिए हैं, माउंटेन रेंज दिए हैं, और उन्हें नॉर्थ टू साउथ के डायरेक्शन पर हमसे सही ऑप्शन पूछने की अपेक्षा कर रहा है यह प्रश्न। तो चलिए हम पहले यहाँ पर देखें कि कौन-कौन सी पहाड़ियाँ हैं। नल्लमल्लाई पहाड़ियाँ, नीलगिरी पहाड़ियाँ, जावदी पहाड़ियाँ और अन्नामलाई पहाड़ियाँ। Option B, option C, option D, इन्हीं पहाड़ियों पर ही अलग-अलग क्रम यहाँ पर दिए गए हैं। तो चलिए हम इसकी स्थिति देख लेते हैं भारत के इस मानचित्र पर। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर देखते हैं नल्लमल्लाई, नल्लमल्ला हिल्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद जब इसका विस्तार अगर आप देखें तो ये आंध्र प्रदेश तेलंगाना राज्य पर देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद हम आते हैं जावड़ी हिल्स पर। जावड़ी हिल्स उत्तरी तमिलनाडु वाले क्षेत्र पर हमको देखने को मिलेगा।
फिर उसके बाद थोड़ी और दक्षिण की ओर आ जाएं तो हमें मिलेगा यहाँ पर नीलगिरी। तीन नीलगिरी तीन राज्यों पर विस्तारित पर्वत श्रृंखला है। और उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पर और दक्षिण पर केरल वाले क्षेत्र पर अन्नामलाई। तो अगर ये हमारा सीरीज बनता है तो ये सही सीरीज देखा जाए तो उत्तर से नल्लमलाई, जावड़ी, नीलगिरी और अन्नामलाई ये उत्तर से दक्षिण की ओर बन रहा है और यह सही क्रम हमको देखने को मिल रहा है ऑप्शन सी पर। तो इस प्रश्न का सही ऑप्शन हो जाता है ऑप्शन सी, नल्लमलाई पहाड़ियाँ, फिर जवादी, नीलगिरी पहाड़ियाँ और फिर उसके बाद अन्नामलाई पहाड़ियाँ। तो इस तरीके के प्रश्न भी सामान्य रूप से पूछे जाते हैं उत्तर से दक्षिण की ओर, और ठीक इसी प्रकार से पश्चिम से पूर्व की ओर भी पहाड़ियों के विस्तार को पूछा जाता है एग्जाम में। चलिए इस प्रश्न के बाद अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। चौथा प्रश्न कहता है निम्नलिखित उच्चावच, उच्चावच यानी हाईलैंड्स, उच्चावच आकृतियों पर ध्यान दीजिए। चार यहाँ पर आकृतियां दी गई हैं हाईलैंड्स, महादेव पर्वत श्रृंखला, दूसरा है मैकाल पर्वत श्रृंखला, तीसरा है छोटा नागपुर पठार और चौथा है खासी की पहाड़ियाँ। इन सारे जो चार आपको यहाँ पर हाईलैंड्स दिख रहे हैं, इन हाईलैंड्स को वेस्ट टू ईस्ट अरेंज करना है। पश्चिम से पूर्व का जो सही क्रम होगा ऑप्शन पर, वहां पर हमको सही ऑप्शन टिक करना है। तो जरा देखते हैं इसका विस्तार कहाँ कहाँ पर है। तो जब हम महादेव हिल्स और मैकाल हिल्स कहते हैं तो यह सतपुड़ा का ही दो पूर्वी भाग बनता है। सबसे पूर्वी भाग सतपुड़ा का मैकाल और उससे थोड़ी पश्चिम पर आपको मिलेगा महादेव। हम देखते हैं कि ये जो सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला है वह विच्छेदित है, टुकड़ों टुकड़ों में डिवाइडेड है। लेकिन अगर हम विंध्यन की बात करें तो एक सीरीज, कंटिन्यूअस सीरीज पर हमको वो पर्वत श्रृंखला देखने को मिलता है। तो जब हम यहाँ पर सतपुड़ा पर्वत देखें तो महादेव हिल्स और मैकाल हिल्स हमने यहाँ पर देख लिया। फिर उसके बाद थोड़ी सी और जब पूर्व की ओर गए तो हमें इस क्षेत्र पर झारखंड बिहार वाले क्षेत्र पर और थोड़ा इसका विस्तार छत्तीसगढ़ पर मिलेगा छोटा नागपुर पठार का। और छोटा नागपुर पठार के और पूर्व गए तो यहाँ पर हमें मिलने वाला है मालदा गैप, और मालदा गैप के बाद फिर हमें यहाँ पर मेघालय का पठार गारो खासी जयंतिया भी यहाँ पर मिलता है। तो इस प्रकार से अगर हम देखें तो कौन-कौन से यहाँ पर पश्चिम से पूर्व पर ये पॉइंट हो गया आपका महादेव हिल्स, यहाँ पर हमने देखा मैकाल, हमने यहाँ पर देखा छोटा नागपुर का पठार, और फिर उसके बाद यहाँ पर खासी की पहाड़ियाँ हमने देखा। तो इस हिसाब से जहाँ पर आपका ऑप्शन दिखे, जहाँ पर महादेव, मैकाल, छोटा नागपुर पठार और खासी इस तरीके से अरेंज हो, वो सही ऑप्शन होगा। तो सही ऑप्शन दिखता है हमारा ऑप्शन ए 1 2 3 4, ये वेस्ट टू ईस्ट का एक्सटेंशन दिखा रहा है माउंटेन सीरीज का। चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है निम्नलिखित किस पहाड़ी पर पूर्वी घाट अर्थात ईस्टर्न घाट पश्चिमी घाट अर्थात वेस्टर्न घाट से मिलता है।
तो जब हम पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट को देखें तो इनका जब विस्तार आप देखेंगे तो इनका विस्तार जिस पॉइंट पर मिलता है उसे कह दिया जाता है नीलगिरी पहाड़ी। और यह नीलगिरी पहाड़ी तीन राज्यों पर इसका विस्तार दिखता है, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु पर। तो इसका सही आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, जिसमें नीलगिरी पहाड़ी हम देख रहे हैं। चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? इनकरेक्ट ऑप्शन यहाँ पर आपसे पूछ रहा है। पहला कथन कहता है पश्चिमी घाट उत्तरी क्षेत्र में अपेक्षाकृत अधिक ऊंचाई पर है, मतलब कि कंपैरेटिवली जब हम नॉर्दर्न वेस्टर्न घाट देखें तो वो, मतलब कंपैरेटिवली जब हम northern part of western Ghat देखें तो ज़्यादा ऊंचा है तुलनात्मक रूप से दक्षिणी भाग से। ये पहला कथन कहता है। दूसरा कथन कहता है पश्चिमी घाट में अनाईमुड़ी सबसे ऊंची चोटी है। फिर उसके बाद हम तीसरे कथन पर जाएं तो ताप्ती नदी सतपुड़ा के दक्षिण पर है। नर्मदा नदी तथा ताप्ती नदी घाटियां पुरानी रिफ्ट घाटियां मानी जाती हैं। तो ये जो दो कथन है, इन दो कथनों के बारे में हमने पहले भी डिस्कस कर लिया कि किस प्रकार से ताप्ती नदी सतपुड़ा के दक्षिण से होकर प्रभावित हो रही है और नर्मदा नदी तथा ताप्ती नदी रिफ्ट घाटियों को अपना मार्ग बनाकर बह रही है। पुरानी तो जाहिर सी बात है ये प्रायद्वीपीय भारत का हिस्सा है और प्रायद्वीपीय भाग भारत का सबसे प्राचीनतम भूभाग कहलाता है। तो दो ऑप्शन तो हमारा यहाँ पर सही निकल चुका है। अब बाकी बचे ऑप्शन ए और ऑप्शन बी, इन दोनों में से ही कोई एक ऑप्शन इसका सही ऑप्शन होगा। ऑप्शन बी पर चलते हैं। पश्चिमी घाट में अनाईमुड़ी सबसे ऊंची चोटी है। अनाईमुड़ी को अगर आप देखें तो यह केरल और तमिलनाडु के सीमा क्षेत्र पर विस्तारित है, जिसकी कुल ऊंचाई दो हज़ार छह सौ पंचानवे मीटर देखने को मिलता है। अनाईमुड़ी को आप अलग-अलग तरीके से जान सकते हैं कि अगर पश्चिमी घाट की सबसे उच्चतम चोटी हो तो भी आप इसी का नाम लेंगे। जब आपसे कहा जाए कि दक्षिण भारत की सबसे उच्चतम चोटी, तब भी अनाईमुड़ी का ही नाम लेंगे। कई बार कंफ्यूजन यहाँ पर डोडा बेटा से होता है, लेकिन डोडा बेटा दक्षिण की सबसे उच्चतम चोटी नहीं होगी। डोडा बेटा नीलगिरी पर्वत श्रृंखला की सबसे उच्चतम चोटी कहलाती है और इसकी हाइट अनाईमुड़ी से कम है, यह है दो हज़ार छह सौ सैंतीस मीटर। तो इस प्रकार से हमारा ऑप्शन बी भी सही हो जाता है। तो अब हम देखें तो कौन सा एक सही नहीं है पूछने पर सिर्फ एक ऑप्शन बच जाता है, ऑप्शन ए। ये हो गया एलिमिनेशन मेथड से ऑप्शन ए या सही ऑप्शन पर पहुंचने का तरीका। अब आप इसे जानकारी के आधार पर देखें तो जब हम पश्चिमी घाट को देखें तो इसका विस्तार गुजरात से लेकर तमिलनाडु तक देखने को मिलता है और जब इसका विस्तार आप देखें तो दक्षिण वाले भाग पर यह अधिक ऊंचा होता है। इसे आप कहां-कहां पर इस डिस्क्रिप्शन का आप जानकारी इस जानकारी को आप कहां-कहां पर प्राप्त कर सकते हैं, तो आप प्राप्त कर सकते हैं जलवायु के समय पर। जब आप देखते हैं कि दक्षिण पश्चिमी मानसून आता है, साउथ वेस्ट मानसून का ऑनसेट होता है, तब यहाँ पर पश्चिमी घाट ज़्यादा ऊंचा हो जाने के कारण वह मानसून पवनें भारत के दक्षिण वाले भाग पर नहीं आती और इस वाले भाग पर रेन शेडो एरिया या वृष्टि छाया क्षेत्र का निर्माण होता है। लेकिन अगर उत्तर वाले भाग पर हम देखें तो उत्तर वाले भाग पर इसकी ऊंचाई कम होने के कारण मानसून विंड अरावली के पैरेलल होकर हिमालय तक पहुंच जाती है और विंध्यन सर्वत और विंध्यन और सतपुड़ा के मध्य से ये निकलकर कुछ मध्य प्रदेश या मध्य भारत और छत्तीसगढ़ तक भी पहुंच जाती है। आप इसकी व्याख्या, अ, अपवाह तंत्र के समय भी देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ऊंचाई ज़्यादा हो जाती है इस पश्चिमी घाट की, तो जो प्रमुख नदियाँ होती हैं जैसे कृष्णा, जैसे गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, यह इस भाग के ऊपर ही प्रभावित होकर चली जाती हैं। तो ये अपवाह तंत्र पर और जब आप जलवायु पढ़ेंगे तब पश्चिमी घाट के इन विशेषताओं का प्रयोग किया जाता है। तो आप इसका सार ये है कि पश्चिमी घाट का उत्तरी क्षेत्र में अपेक्षाकृत अधिक ऊंचाई पर है, ये कथन गलत हो जाएगा। उत्तरी क्षेत्र या northern part comparatively lower height पर है सदर्न इंडिया के। चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है भारत की दक्षिणतम पर्वत श्रेणी है, तो यह इसका सही आंसर हो जाएगा, बहुत ज़्यादा डिस्कशन नहीं है, वह है कार्डमम हिल्स, जो सबसे दक्षिण पर हमें स्थित होता हुआ दिखता है। ये अनाईमुड़ी के भी दक्षिण पर आपको देखने को मिलेगा। चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर, और यह प्रश्न हिमालय की पर्वत चोटियों से संबंधित है। निम्न में से कौन हिमालय की चोटियों के पूर्व से पश्चिम दिशा के सही क्रम को दर्शाता है? अर्थात पूर्व से पश्चिम की ओर के क्रम को हमें देखना है। हमने जिस प्रकार से महादेव मेकाल और छोटा नागपुर वाले क्वेश्चन पर पश्चिम से पूर्व गए, वैसे ही प्रश्न अब पूछा जा रहा है हिमालय की चोटियों के पूर्व से पश्चिम के क्रम पर। तो चलिए इन नीचे दिए गए ऑप्शंस पर नजर डालें। ऑप्शंस पर कुछ पर्वत श्रेणियों का जो यहाँ पर जिक्र किया गया है, धौलागिरी, कंच-, कंचनजंगा, मकालू, माउंट एवरेस्ट और यहाँ पर नामचा बारवा और नंदा देवी, इन पर्वत श्रृंखलाओं की चर्चा इन सारे चार ऑप्शन पर हमको देखने को मिल रहा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जब हम हिमालय का विस्तार देखते हैं, खासकर जब बृहद हिमालय का विस्तार देखते हैं, तो हम देखते हैं कि बृहद हिमालय का विस्तार नंगा पर्वत से लेकर अरुणाचल प्रदेश के नामचा बारवा तक है। फिर बृहद हिमालय पर ही हम यह देखते हैं कि बृहद हिमालय का एक बहुत ही अच्छी विशेषता है कि ये कंटिन्यूअस माउंटेन चेन सीरीज का एग्जाम्पल है। अर्थात जब आप यहाँ पर बृहद हिमालय को देखेंगे तो गैप्स नहीं दिखेंगे, बड़े-बड़े ऊंचे-ऊंचे पर्वत जो हैं उनकी एक कंटिन्यूअस सीरीज दिखेगी। जिस प्रकार से आपने यहाँ पे नंगा पर्वत देखा, ठीक वैसा ही उत्तराखंड पर आप नंदा देवी देखेंगे।
जब आप नेपाल के हिमालय वाले भाग पर पहुंचेंगे तब आपको यहाँ पर धौलागिरी देखने को मिलेगा। फिर धौलागिरी के बाद आपको माउंट एवरेस्ट देखने को मिलेगा। सिक्किम पर आते तक यहाँ पर आपको कंचनजंगा भी दिखेगा। तो इस प्रकार से आप क्या, ये पूरे ग्रेटर हिमालय के इंपॉर्टेंट माउंटेन पीक्स हैं। और यह जो क्वेश्चन हिमालय की चोटियों पर पूछा गया है, अगर विशेष तौर पर देखा जाए तो वृहद हिमालय की चोटियों के बारे में पूछा गया है। तो देखते हैं कि सही ऑप्शन कहाँ पर बैठता है। सही ऑप्शन बैठता है option D, Namcha Barwa, Kanchenjunga, Mount Everest और नंदा देवी, जिनके बारे में यहाँ पर बात की गई है। धौलागिरी, माउंट एवरेस्ट और मकालू की अगर बात करें तो धौलागिरी माउंट एवरेस्ट के पश्चिम पर स्थित है और मकालू माउंट एवरेस्ट के दक्षिण पूर्वी क्षेत्र पर स्थित है। तो इस प्रकार से जो क्वेश्चन हमसे पूछा गया था पूर्व से पश्चिम का क्रम, उसके आधार पर ऑप्शन डी हमारा सही ऑप्शन बनता है। चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? अब ये सुमेलित नहीं का मतलब हमें वो देखना है कि ये करेक्टली मैच कौन सा ऑप्शन नहीं हो रहा है। पहला है चांगला जम्मू एंड कश्मीर, दूसरा है रोहतांग हिमाचल प्रदेश, तीसरा है बॉमडीला अरुणाचल प्रदेश और चौथा है सेला उत्तराखंड। तो अगर ये पासेस को देखें तो पासेस पर आधारित प्रश्न भी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और ये पासेस विशेष तौर पर हमारे हिमालय के पासेस होते हैं। हम देखते हैं कि कुछ पासेस प्रायद्वीपीय भारत पर भी होते हैं, लेकिन ज़्यादा प्रश्न पूछने की संभावना हिमालय के पासेस पर होते हैं, दर्रों पर होते हैं। तो चलिए, पहला ऑप्शन चांगला जम्मू एंड कश्मीर, ये सही है, जम्मू एंड कश्मीर पर ही चांगला पास है। रोहतांग पास हिमाचल प्रदेश, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है रोहतांग पास। क्यों? क्योंकि इसी रोहतांग पास पर आप देखें तो दो महत्वपूर्ण हिमालय की या सिंधु नदी अपवाह तंत्र की नदियां निकलती हैं, रावी और ब्यास, और इसी पासेस के माध्यम से मनाली और लेह तक जोड़ आप देख पाएंगे। ऑप्शन सी कहता है बॉमडिला अरुणाचल प्रदेश, तो भूटान, भूटान और अरुणाचल प्रदेश के समीप पर आपको ये पास दिखेगा बॉमडिला। और जो आखिरी ऑप्शन बच जाता है, इसका मतलब इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी सेला उत्तराखंड। सेला उत्तराखंड पर नहीं, सेला भी अरुणाचल प्रदेश पर ही है। उत्तराखंड पर बहुत ही महत्वपूर्ण और प्रसिद्ध पास है लिपुलेख। यह लिपुलेख क्यों इंपॉर्टेंट है? तो भारत से श्रद्धालुगण कैलाश मानसरोवर की यात्रा इसी दर्रे के माध्यम से भारत से तिब्बत की ओर जाकर करते हैं। तो इस प्रकार से हमारा सही ऑप्शन हो जाता है ऑप्शन डी। अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है पालघाट निम्नलिखित में से किनके मध्य स्थित है? यह पालघाट दर्रा प्रायद्वीपीय भारत के दर्रों का एक उदाहरण है।
नीलगिरी और कार्डमम पहाड़ियाँ, नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियाँ, अन्नामलाई और कार्डमम पहाड़ियाँ और कार्डमम पहाड़ियाँ और पलानी हिल्स। तो चलिए इसका सही ऑप्शन है नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियाँ। हम यहाँ पर देखते हैं नीलगिरी और ये है अन्नामलाई, इनके बीच में ये जो गैप है इसे ही कह दिया जा रहा है पालघाट। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जब दक्षिण पश्चिम मानसून भारत की ओर आता है तो अरब सागर की शाखा इन गैप्स के माध्यम से कई बार तमिलनाडु तक में भी पहुँच जाती है। हम सामान्य रूप से देखते हैं कि तमिलनाडु पर वर्षा शीत ऋतु पर होती है रिट्रीटिंग मानसून के द्वारा, लेकिन कई बार इस पासेस के द्वारा, इस पास के द्वारा भी क्या होती है, दक्षिण पश्चिमी मानसून की शाखा, अरब शाखा तमिलनाडु तक पहुँच जाती है। इसके द्वारा ही तमिलनाडु की वैगई नदी और केरला की पेरियार नदी में भी जल मात्रा पहुँच जाती है। फिर से तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का सही आंसर हम देखते हैं ऑप्शन बी नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियाँ। चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है भारत के दक्कन के पठार पर बेसाल्ट निर्मित लावा शैलों का निर्माण हुआ है, किस काल पर हुआ है यह पूछ रहा है चार ऑप्शन के द्वारा। ऑप्शन ए क्रिटेशियस युग में, ऑप्शन बी प्लीस्टोसीन युग में, ऑप्शन सी कार्बोनिफेरस युग में, ऑप्शन डी मायोसिन युग में। तो क्रिटेशियस युग पे इसका निर्माण हुआ है। मेसोजोइक एरा के जब क्रिटेशियस पीरियड पर हम चलते हैं, जो कि मेसोजोइक का सबसे अंतिम पीरियड था, तो हम इस टाइम पर देखते हैं कि इंडियन प्लेट गोंडवाना प्लेट से अलग हो चुका था और उत्तर की ओर गतिमान हो गया था, यूरेशियन प्लेट से टकराने के लिए जा रहा था। इस सफ़र पर एक रीयूनियन आइलैंड के ऊपर से गुजरता है। यह रीयूनियन आइलैंड एक ज्वालामुखी द्वीप रहता है। जब इसके ऊपर से गुजर रहा होता है इंडियन प्लेट, तो ज्वालामुखी प्रक्रिया के द्वारा लावा भारत के प्लेट के सतह के ऊपर आ जाते हैं और लेयर बाय लेयर यहाँ पर सेडिमेंटेशन होता है, जो आगे चलकर हम उसे डेक्कन ट्रैप कहते हैं। अब ये जो लावा आया था वह एक इग्नियस रॉक भी था, आप उसे कह सकते हैं कि बेसाल्ट निर्मित लावा शैल समूह उसे को ही कहते हैं। तो इस प्रकार से क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए क्रिटेशियस युग में। बाकी अगर आप देखें कार्बोनिफेरस इसके काफ़ी पुराना टाइम पीरियड है, ये हमारा पेलियोजोइक टाइम पीरियड पर आता है और मायोसिन तो हमारा सेनोजोइक पर, अर्थात ये हिमालय के विकास क्रम से संबंधित है। चलिए अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन पर। सूची एक का सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुने। मैच द फॉलोइंग बेस्ड ये क्वेश्चन है। एक तरफ सूची एक है जिसमें पहाड़ी दर्रे हैं, पासेस हैं, और दूसरी तरफ राज्य हैं कि ये किन राज्यों पर है। तो चलिए हम देखते हैं कि इसका सही आंसर क्या हो सकता है। सबसे पहले हम देखते हैं बनिहाल। बनिहाल है जम्मू एंड कश्मीर पर। ये जब आप लेसर हिमालय देखेंगे यहाँ पर पीर पंजल दिखेगा। इस लेसर हिमालय के पीर पंजल पर ये पास स्थित है बनिहाल। फेमस है क्योंकि इसी पर बनाया गया है जवाहर टनल। नाथुला की अगर हम बात करें तो नाथुला और जेलेपला ये दो इंपॉर्टेंट पासेस हैं सिक्किम पर, और ये काफ़ी स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंस होते हैं क्योंकि ये सीधे तौर पर तिब्बत से कनेक्टेड होते हैं या फिर आप कह सकते हैं चाइना से कनेक्टेड होते हैं। नीति पास स्थित है उत्तराखंड पर और आखिरी जो पास है शिपकी, ये है आपका हिमाचल प्रदेश पर। शिपकीला से ही सतलज नदी तिब्बत से या फिर कैलाश मानसरोवर के पास से उद्गमित होते हुए इसी शिपकीला दर्रे से भारत में प्रवेश करती है। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो हमारा सही ऑप्शन होता है ऑप्शन बी, जहां पर हम देख रहे हैं ए का टू, बी का थ्री, सी का फोर और डी का वन ऑप्शन हमें यहाँ पर मिल रहा है। चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पे कि निम्नलिखित में से सबसे बड़ा हिमनद, हिमनद अर्थात ग्लेशियर कौन सा है? Option A Siachen, option B Biafo, option C Hispar और ऑप्शन डी बालतोरो। देखिए हिमनद को अगर आप देखें तो बृहद और बड़े-बड़े हिमनद हमें जितने ऊपर अक्षांशीय स्थिति पर हम जाएंगे उतना मिलेगा, क्योंकि तापमान उतना ही कम होगा और हाइट भी वहीं पर हमें ज़्यादा देखने को मिलेगी। ये चारों ही हिमनद ग्लेशियर काराकोरम पर है। काराकोरम ट्रांस हिमालय का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसमें के टू गॉडविन ऑस्टिन भी स्थित है। तो इसे आधार पर अगर आप देखें तो सियाचिन, सियाचिन ग्लेशियर की जो लंबाई है वो लगभग छिहत्तर किलोमीटर के आसपास है। फिर ऑप्शन बी है आपका बियाफो, बियाफो की जो लंबाई है वो लगभग 60 किलोमीटर के आसपास है। फिर है हिस्पार, हिस्पार की लंबाई की बात अगर की जाए तो यह कम से कम अट्ठावन किलोमीटर तक लंबा दिखता है। और फिर वह है उसके बाद बालतोरो, और बालतोरो की लंबाई अगर आप देखें, सॉरी हिस्पार 61 किलोमीटर है और बालतोरो की बात आप करें तो यह 51, 58 किलोमीटर है। ठीक है, तो इस प्रकार से सबसे बड़ा हिमनद सियाचिन दिखता है। ये इस तरीके से लिखने का उद्देश्य और क्या है कि अगर आपको ये बढ़ते से घटते या घटते से बढ़ते क्रम पर भी पूछे तो भी आप आसानी से सॉल्व कर पाए। तो इस प्रकार से हमारा यह प्रश्न भी समाप्त होता है। इतने प्रश्नों के बाद आगे के प्रश्न हम अगले वीडियो पर देखेंगे। आगे के वीडियोस पर आपको और भी प्रश्न मिलेंगे। आपको प्रश्न मिलेंगे अपवाह तंत्र पर, भौतिक विभाजन पर मिलेंगे, जलवायु पर, वनस्पति पर और अन्य टॉपिक पर भी मिलेंगे। तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त करते हैं। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।